अब ये देखिए, पानी दूर से डालना चाहिए ताकि पौधा डिस्टर्ब नहीं होते हैं। अगर डायरेक्ट उस पौधे पर पानी गिरेगा तो पौधा उखड़ जाते हैं सब, इसीलिए दूर से पानी डालिए और एक लीटर पानी डालिए एक पौधे में। ये देखिए, ये खाद है, रासायनिक खाद, ये पोटास है और ये डाई है, डीएपी। इनको आपस में अच्छी तरह से मिलाएं, बारीकी से मिलाएं आपस में। इसको मिलाने के बाद आप इसको अच्छे मिल गए हैं। अब इसको अभी मैं पौधे में डालूंगा, थोड़े थोड़े पौधे में, जिससे पौधे ज़्यादा पड़ जाएंगे, पौधे तो जल जाते हैं। इसलिए कभी भी खाद डालना चाहिए, थोड़े थोड़े डालना चाहिए। पौधा लगाइए, उसके एक दिन बाद कम से कम दो या तीन ग्राम पौधा पे डालें, छः इंची की दूरी पे। अभी मैं बता रहा हूँ आपको और करके भी दिखाऊंगा कैसे गिराया जाता है, जिससे पौधे ख़राब नहीं होंगे। ये देखिए, पौधे से छः इंची की दूरी पे ये लौकी के पौधे पे गिराया जा रहा है साइज साइज से। अगर पौधे पर डायरेक्ट गिरेगा पौधा जल जाएंगे, और छः इंची के वृत्त में गिरेगा तो पौधा जलेंगे नहीं, अच्छे हो जाएंगे। अब फिर से आपको दिखा रहे हैं, देखिए राउंड में छः इंची के वृत्त में डालें ताकि पौधे अधिक खाद होंगे तो जलेंगे नहीं और पौधे पौधे स्वस्थ और मजबूत हो जाएंगे। आपको एक प्रक्रिया तीन चार बार करके आपको दिखा रहे हैं। ये देखिए, थोड़ा थोड़ा खाद गिराइए, छः इंची के वृत्त में गिराना चाहिए, सबसे बेस्ट होता है, इससे पौधे डैमेज नहीं होते हैं। ये देखिए, करेली के पौधा है, आप इसको मिलाएं। अच्छा, अब देखिए इसमें करेली का पौधा है, ये नेनुए के पौधा है। देखिए छः इंची पे गिरा है। लौकी के पौधा हो, करेली के पौधा या भिंडी का पौधा हो, किसी भी चीज़ का पौधा हो, छः इंची के वृत्त पे डाला जाता है। आप मेरे चैनल पर नए हैं तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें। आपका दोस्त मैं रवि। आप मस्त रहें। एक दिन बाद एक एक लीटर फिर दोबारा पानी डालें, इससे पौधे मजबूत और हो जाएंगे। अगले वीडियो में मैं आपको बताऊंगा सुपर कीटनाशक के बारे में, सारे कीड़ों की खात्मा, माहू, हर प्रकार के कीड़े मर जाएंगे। Thank you.